नमस्कार, स्वागत है आपका The News पर। मैं हूं आपके साथ शिप्रा सैनी। Uttar Pradesh के Aligarh में राम बारात पर हमला करने के मामले में बड़ा एक्शन हुआ है, जहां पर Uttar Pradesh पुलिस ने एक मौलाना को गिरफ्तार किया है और बताया यह जा रहा है कि दरअसल ये मौलाना ही इस हमले का मास्टरमाइंड था। जिस तरीके से दो समुदाय के लोगों में बवाल हुआ, जिस तरीके से लाठी डंडों और हथियारों से एक विशेष समुदाय जो कि राम बारात निकाल रहा था उस पर हमला किया गया। दरअसल ये पूरा हमला जो था वो सुनियोजित था और साथ ही इस हमले का जो मास्टरमाइंड है जो कि मौलाना है उसे गिरफ्तार किया गया है। ये बड़ी खबर है। Aligarh में जिस तरीके से दो संप्रदायों के बीच ये बवाल हुआ था, उस पूरे मामले में जो पुलिस ने एक्शन लिया है, जो कार्रवाई की है, उसमें इस पूरे मामले का मास्टरमाइंड एक मौलाना की गिरफ्तारी हुई है और इसने Aligarh में राम बारात पर हमला करवाया। ये भी खबर सामने आई है कि यानी इस पूरे मामले का मास्टरमाइंड उस मौलाना को ही माना जा रहा है। और आपको मैं ये बता दूं कि पुलिस ने इस पूरे मामले को लेकर 120 नामजद के खिलाफ मामला दर्ज किया है और सात लोगों को हिरासत में भी लिया। लेकिन जो वहां पर गांव के लोग हैं जो कि राम बारात निकाल रहे थे, चूंकि नवरात्रि का मौका है तो ऐसे में वो धरने पर बैठ गए। उनकी ये मांग है कि उन तमाम लोगों को गिरफ्तार किया जाए जिन्होंने इस तरीके से तमंचे, लाठी डंडे, फरसा और तलवार जैसे हथियारों से राम बारात में मौजूद लोगों पर हमला किया है। इसको लेकर तमाम लोगों का धरना प्रदर्शन भी देखने को मिला। आपको मैं ये बता दूं कि ये पूरी घटना जो है वो Aligarh के चंडोस थाना क्षेत्र की है, जहां पर सुशील वर्मा ने पुलिस को ये शिकायत दी थी कि हर साल की तरह इस बार भी जो परंपरा के तहत रामलीला के बाद राम बारात निकाली गई थी, जब ये बारात कसेरू अड्डे से गुजरी तो उस पर लगभग 100 से 150 लोगों ने हमला बोल दिया और इस तरीके से बारात को वो रोकना चाहते थे। हमलावरों के हाथों में तलवार, तमंचे, डंडे, फरसा तमाम हथियार थे और शिकायतकर्ता के मुताबिक हमला जो था वो सुनियोजित था। हमला एक मस्जिद के पास जमा हुए थे ये हमलावर, ये भी उनकी तरफ से जानकारी दी गई, जिसके बाद इस पूरे मामले को लेकर पुलिस एक्शन मोड में नजर आई और अब ये मौलाना की गिरफ्तारी हुई है। जाहिर तौर पर Uttar Pradesh में लगातार कानून व्यवस्था को बनाए रखने के लिए मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने बार-बार अधिकारियों को स्पष्ट निर्देश दिए हैं और उसी के तहत ये कार्रवाई हुई है। जिस तरीके से बार-बार CM Yogi Adityanath की ओर से ये कहा गया है कि किसी भी घटना को लेकर कोई कार्रवाई में जो है कमी नहीं रहनी चाहिए। ये पुलिस अधिकारियों को स्पष्ट निर्देश मुख्यमंत्री की ओर से दिए गए हैं। और जाहिर तौर पर Aligarh वो इलाका है जहां पर इजराइल और हमास के बीच जो युद्ध छिड़ा हुआ है, वहां पर Aligarh मुस्लिम यूनिवर्सिटी में हमास और फिलिस्तीन के समर्थन में नारेबाजी हुई है। यानी जो सरकार का स्टैंड है उससे इतर नारेबाजी जो है वहां पर फिलिस्तीन के समर्थन में नारे लगे। तो इस तरह की घटनाएं जो है वो Aligarh में देखने को मिली हैं। लेकिन Aligarh में जो राम बारात के दौरान जिस तरीके से दो जो संप्रदाय के लोग थे उनमें जिस तरीके से ये पूरी घटना हुई है, जिस तरीके से लाठी डंडे बरसाए गए हैं, कई जो राम बारात लोग निकाल रहे थे वो इस दौरान घायल भी हुए, तस्वीरें सामने आई और जिसके बाद अब पुलिस ने ये बड़ा एक्शन लिया है। ना सिर्फ इस घटना को लेकर जो आरोपी हैं, तमाम नाम सामने आ रहे हैं, जिसमें दानिश कुरैशी, यूनिस खान, सलमान हारून, नासिर, वाहिद फरीद, यानी एक विशेष समुदाय के लोगों ने ये हमला एक टारगेट करके कहीं ना कहीं राम बारात पर किया है और इस तरीके से ये पूरा मामला सामने आया, जिसके बाद जाहिर तौर पर ये एक्शन हुआ है, जिसमें एक मौलाना की गिरफ्तारी हुई है। और ये एक्शन साफ तौर पर दिखाता है कि किसी भी सूरत में जो अपराधी हैं, जो आरोपी हैं Uttar Pradesh में, उन्हें बख्शा नहीं जाएगा।
थाना चंडौस में एक सूचना आई थी कि राम बारात के निकलने के टाइम पर दो पक्षों में रूट को लेकर विवाद उत्पन्न हो गया था। इस संबंध में यह अवगत कराना है कि मौके पर तत्काल सीओ और एसडीएम ने रूट के विवाद को खत्म करवाया और राम बारात को अपने गंतव्य के लिए रवाना किया। एक व्यक्ति को चोट लगने की सूचना आई थी, जिसके चलते उसको मेडिकल के लिए भेजा गया है। अग्रिम विधिक कार्रवाई की जा रही है और मौके पर पूर्ण शांति।
जाहिर तौर पर आरोप यही है कि माहौल खराब करने की कोशिश कहीं ना कहीं की गई। दो संप्रदायों में दंगा करवाने की ये कोशिश थी, जिस तरीके से राम बारात को टारगेट किया गया और इतना ही नहीं तलवार से भी हमला किया गया, इसमें कई लोग घायल हुए और वहीं तमाम जो हिंदूवादी संगठन हैं उनकी तरफ से गिरफ्तारी की मांग करते हुए प्रदर्शन भी किया गया। इस पूरे मामले को लेकर खूब राजनीति भी देखने को मिली, जहां BJP के नेताओं ने यह कहा कि हिंदू संगठन के लोगों द्वारा राम बारात निकाली गई और राम बारात में पुलिस प्रशासन के लोग भी शामिल थे, लेकिन किस तरीके से एक सुनियोजित ढंग से आ, उस पर हमला किया गया, इस तरीके से माहौल बिगाड़ने की कोशिश की गई। लेकिन ये हमने पहले भी कई मामलों में देखा है कि अगर इस तरह की घटनाएं Uttar Pradesh में हुई है, अगर Uttar Pradesh की कानून व्यवस्था और वहां का जो सांप्रदायिक माहौल बिगाड़ने की अगर किसी ने साजिश की है, अगर किसी ने कोशिश की है, तो उन पर कार्रवाई हुई है।
इतना ही नहीं, बुलडोजर एक्शन तक देखने को मिला है और माना यही जा रहा है कि जिस तरीके से ये पूरा बवाल हुआ है, जिस तरीके से ये पूरा एक कहीं ना कहीं साजिश के तहत जो हमला राम बारात पर किया गया और उसमें आने वाले वक्त में कई और बड़ी गिरफ्तारियां देखने को मिलेगी। और इतना ही नहीं, क्या किसी के कहने पर यह हमला हुआ, किसने ये साजिश रची थी, ये तमाम बड़े सवाल हैं जो कि इस पूरे मामले को लेकर बने हुए हैं। जाहिर तौर पर तो कहीं ना कहीं इस पूरे मामले को लेकर अब लगातार कार्रवाई की मांग जो है वो तेज हो रही है। हालांकि हमले के सामने आए वीडियो में जो ये शोभा यात्रा निकाली जा रही थी, इसमें जो वाहन चल रहे थे उसके शीशे क्षतिग्रस्त हुए हैं। इस हिंसा का वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ है और Aligarh के जो वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक हैं उन्होंने ये बताया है कि राम बारात के साथ डीएसपी और एसडीएम भी चल रहे थे। हालात बिगड़ने से पहले ही पुलिस ने बल प्रयोग करके स्थिति सामान्य की और दोनों ही पक्षों ने एक दूसरे पर हिंसा के आरोप लगाए हैं। लेकिन अभी फिलहाल जो कहीं ना कहीं लेटेस्ट खबर है, जो ब्रेकिंग है, वो ये है कि एक मौलाना की गिरफ्तारी इस पूरे मामले में हुई है और कहा यह जा रहा है कि इस मौलाना के कहने पर ही इस तरीके से ये राम बारात को टारगेट किया गया था और इसे आगे नहीं जाने दिया जा रहा था, जिसके चलते इस तरीके की ये हिंसा जो है वो जाहिर तौर पर देखने को मिली है। तमाम आरोप जो हैं वो हिंदू संगठन के हैं कि किस तरीके से मस्जिद में से 15 से 16 लोग निकलकर आए और इस तरीके से पथराव उन पर किया गया। जिला अस्पताल में कई लोगों का इलाज चल रहा है। वीएचपी का बयान सामने आया है और उनका जो कहना है वो ये है कि दरअसल ये सुनियोजित हमला था। ये भी कहा कि ये मस्जिद है और ट्रेनिंग कैंप, क्या मस्जिद में अब तलवारें रखी जा रही हैं, मस्जिदों की जांच होनी चाहिए, ये मांग भी अब तेज हो गई है। तो कुल मिलाकर इस पूरे मामले को लेकर अब कहीं ना कहीं Uttar Pradesh में जरूर सियासत गरमाई है, लेकिन वहीं पर Uttar Pradesh के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जिस तरीके के एक्शन के लिए जाने जाते हैं, कहीं ना कहीं वो एक्शन भी अब इस पूरे मामले में देखने को मिल रहा है, जहां पर ये हिंसा का जो मास्टरमाइंड था, जो बवाल का मास्टरमाइंड था, उसकी गिरफ्तारी हुई है। ये लगातार मीडिया रिपोर्ट्स में दावा किया जा रहा है। फिलहाल आपकी इस पूरे मामले को लेकर क्या राय है, हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। धन्यवाद।